अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. आज के इस वीडियो में आपको capital smart city overseas central sector F के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। और सेक्टर एफ के हवाले से मुझे बहुत ज़्यादा मेम्बरान के मैसेज भी आए थे, कॉल्स भी आई थी कि इस सेक्टर की वीडियो अब तक नहीं बनी, तो मैं ट्राई करूंगा इस वीडियो में। ये पहली वीडियो सेक्टर एफ की, तो मैं जितना डिटेल से एक्सप्लेन कर सका मैप से मैं उन चीज़ों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा और जो ऑन ग्राउंड फुटेज है साइट की मैं उसको भी ऐड करने की कोशिश करूँगा और साथ साथ एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि आने वाले दिनों में सेक्टर एफ की प्रोमिनेंसी क्या है और बाकी सेक्टर एफ का चार सौ फुट रोड से जो कनेक्शन है और चार सौ फुट रोड का जो ओवरऑल कनेक्शन है capital smart city overseas central district से, तो उसके हवाले से एक्सप्लेन करूँगा। तो सबसे पहले बात करते हैं जी Overseas Central Sector F में किस साइज़ के प्लॉट हैं। Overseas Central Sector F में जो एल ब्लॉक था ओवरसीज़ ईस्ट का, जिस तरह की वहाँ पे कटिंग्स थी सेम वही कटिंग्स हैं यहाँ पे। पाँच मरला, सात मरला और बारह मरला के प्लॉट्स हैं और तमाम के तमाम प्लॉट्स जो हैं आज की डेट में नॉन डेवलप्ड हैं और नॉन पोजेशनेबल हैं। और ये एडजेसेंट है एक सोसाइटी का रिजर्व ब्लॉक है जिसका नाम है डॉक्टर्स इनक्लेव, उससे एडजेसेंट है। और दूसरी बात ये चार सौ फीट रोड से एडजेसेंट है। Before going into the details सबसे पहले मैं ट्राई करता हूँ एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ कि गूगल अर्थ लोकेशन से और मैप से कि सेक्टर एफ कहाँ लोकेटेड है, उसकी नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ क्या चीज़ें वाक़ हैं और इसका ओवरऑल जो है लोकेशन के लिहाज से कितना इंपॉर्टेंट सेक्टर है सेक्टर एफ। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं और मास्टर प्लान में आज की वीडियो वो सेक्टर एफ के हवाले से है जो यहाँ पे लोकेटेड है। सेक्टर एफ की एक बड़ी बात है कि सेक्टर एफ में कोई लंबा चौड़ा ब्लॉक नहीं है, एक छोटा सा ब्लॉक है। और my mistake मैंने शुरू में कह दिया था पाँच, सात और बारह मरला के प्लॉट, इसमें एक्चुअली सात मरला, बारह मरला और एक कनाल के प्लॉट्स हैं। तो अगर टोटल स्ट्रीट्स काउंट की जाएँ तो तकरीबन जो स्ट्रीट्स बनती हैं सात मरला के प्लॉट की one two three four five six seven and ले टोटल सेवन स्ट्रीट्स बनती हैं, टू एक लेन बनती है जिसमें आगे दो स्ट्रीट्स बनती हैं। और इसके अलावा अगर ये सात मरला प्लॉट की बात है, और अब बारह मरला प्लॉट की बात करें तो बारह मरला की टोटल तीन स्ट्रीट्स हैं और कनाल के प्लॉट की भी टोटल तीन स्ट्रीट्स हैं, जिनमें एक स्ट्रीट ऐसी है जो हाफ कनाल के प्लॉट के लिए रिजर्व है और हाफ स्ट्रीट ऐसी है जो बारह मरला प्लॉट के लिए रिजर्व है। ये तो कि ओवरऑल इसकी सेक्टर एफ की इसमें किस डायमेंशन के प्लॉट हैं। अगर हम बात करें इसकी चार साइड्स पे, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ पे, तो मैं ज़रा मैप को क्लियर कर दूँ। इसके चार साइड्स की हम बात करें, अगर हम अपर साइड पे देखें तो इसकी नॉर्थ साइड पे इसका बनता है डॉक्टर्स इनक्लेव। अगर हम ईस्ट साइड की बात करें तो 400 फीट रोड प्लस ग्रैंड जामिया मस्जिद, और इसके साथ ये कनेक्टिविटी इसको Executive Block और ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक के लिए यहाँ से कनेक्टिविटी मिल रही है। और अगर हम बात करें इसकी साउथ साइड पे तो साउथ साइड इसका बनता है सेक्टर डी, और इसकी वेस्ट साइड पे जो बनता है वो बनती है न्यू टेक यूनिवर्सिटी। अब लोकेशन के लिहाज से जो सबसे इंपॉर्टेंट ब्लॉक है वो सेक्टर एफ और डॉक्टर इनक्लेव बनते हैं। वो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इसकी लोकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे देखें लोकेशन में सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कनेक्टिविटी। तो इसकी कनेक्टिविटी की अगर बात करें तो तीन साइड से अगर रोड कवर है, यानी सेक्टर एफ की अगर मैं बात करूँ, एक साइड से चार सौ फुट का रोड है, एक साइड से एक सौ अस्सी फुट का रोड है। और इसकी अगर मैं मैं अगर आपको नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ समझा दूँ, नॉर्थ साइड पे इसके डॉक्टर इनक्लेव है तो वहाँ कोई मेजर रोड नहीं आता, वन यानी कि मैक्सिमम रोड जो वहाँ पे आता है उसकी विड्थ है 40 फीट। ये जो सेक्टर F के साथ एडजेसेंट डॉक्टर एनक्लेव का रोड है। इसके साथ अगर हम ईस्ट साइड की बात करें तो ईस्ट साइड पे 400 फुट का रोड है। 400 फुट का रोड एक बहुत बड़ा रोड है comparison to the size of plot available in sector E। बहुत बड़ी कनेक्टिविटी की अपॉर्चुनिटी मौजूद है सेक्टर F में। अगर हम बात करें इसकी वेस्ट साइड पे तो वेस्ट साइड पे 180 फुट का रोड है और 180 फुट का रोड भी बहुत बड़ी विड्थ के साथ है, क्योंकि जो सेक्टर के साइज़ के अंदर प्लॉट्स के साइजेस हैं, यानी कि आपको कनेक्टिविटी कहीं से भी लेनी हो तो आपको बड़ी ईजी कनेक्टिविटी अवेलेबल है। साउथ साइड पे भी इसके 180 फुट का रोड है, यानी चार साइड्स में से तीन साइड्स जो हैं वो बेहतरीन तरीके से कवर्ड हैं with access from the main M two motorway and four hundred feet road. और अगर हम चौथी साइड की बात करें डॉक्टर एनक्लेव को बीच में स्किप करके, तो वहाँ पे भी जाके 400 फुट का रोड है, यानी दो साइड से 400 फुट का रोड और दो साइड से 180 फुट का रोड। तो capital smart city में अब तक जितने भी ब्लॉक्स लॉन्च हुए हैं इन टर्म्स ऑफ लोकेशन, सबसे ज़्यादा प्राइम लोकेशन का जो ब्लॉक बनता है वो सेक्टर F बनता है। ये इसकी लोकेशन के लिहाज से इसकी इंपॉर्टेंट बात है। अब सेकंड इसमें जो बात आती है वो आती है कि इसमें ऑन ग्राउंड स्टेटस क्या है डेवलपमेंट का, यानी ऑन ग्राउंड अगर स्टेटस की बात देखें तो ये इसकी मैं मैप थोड़ा लाइट करता हूँ, तो इसके नीचे अगर देखें तो ये सारा एरिया आपको ऐसे लगता है नॉन डेवलप्ड है, लेकिन एक्चुअल साइट पे जब आप विजिट करते हैं, क्योंकि इसमें इमेजेस जो हैं वो आपकी अपडेटेड हैं जुलाई 2021 की, यानी आज से तकरीबन 10 माह पुरानी इमेजेस गूगल अर्थ पे अपडेटेड हैं। अगर आप साइट पे विजिट करते हैं तो आपको ये वाली साइड तकरीबन काफ़ी हद तक क्लियर नज़र आती है और इस वाली साइड से भी काफ़ी हद तक जो ब्राउनिंग का काम हुआ हुआ है। मैंने रिसेंटली एक न्यू टेक यूनिवर्सिटी और एम टू मोटरवे की वीडियो ग्राउंड गाड़ी से पोस्ट की थी, तो उस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी कि उसमें आप अगर लेट से इस पॉइंट पे खड़े होते हैं जहाँ पे एम टेक न्यू टेक यूनिवर्सिटी का और इंटरचेंज का इंटरसेक्शन आता है, तो वहाँ से आपको ये सारा एरिया ऑन ग्राउंड, सारा एरिया ब्राउन हुआ नज़र आता है। तो इस साइड पे एज सच कोई लैंड की लिटिगेशन एज सीरियस इश्यूज़ नहीं है, थोड़े बहुत इश्यूज़ हैं लेकिन वो लेटर स्टेज पे सॉल्व हो जाएंगे। उसमें एज सच को बड़ा घबराने की ज़रूरत नहीं है मेंबर्स को कि जिनके प्लॉट्स हैं सेक्टर F में। अगर मुझे इस प्लॉट पर कब्जा मिलने के लिए मुझे 3 से 4 साल भी वेट करना पड़े तो मैं रावलपिंडी इस्लामाबाद की डोमेन को अगर देखूं तो मैं इस प्लॉट को मेंटेन करूंगा, यानी कि मुझे अगर 10 साल का टाइम मिले तो मैं यहाँ प्लॉट को मेंटेन करूंगा। रीज़न ये है कि मेरा प्लॉट जब तक पोजीशन नहीं आता मेरा प्लॉट ऑटोमेटिकली महंगा होता रहेगा, और जब पोजीशन आएगा तो ऑटोमेटिकली प्लॉट की प्राइसेस जो है वो डबल हो जाएंगी। जो उस वक्त प्राइस होगी प्लॉट की, लेट से कनाल का प्लॉट है 3 करोड़ का, वो 6 करोड़ का हो जाएगा, क्योंकि ये इसकी कनेक्टिविटी जो है वो सबसे ज़्यादा मेजर आर्टरीज़ जो हैं जो smart city को सबसे ज़्यादा कनेक्ट करती हैं। यानी ये जो ये रिंग रोड है ये तमाम smart city के अंदर से गुजरता है, यानी हर एक ब्लॉक को कनेक्टिविटी इस रोड से मौजूद है। 400 फुट रोड की अगर देखें हम एक्सेस की बात, तो इसकी एक्सेस को मुझे कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि 400 फुट का रोड इससे पहले पाकिस्तान की किसी सोसाइटी में है ही नहीं। 220 फुट का रोड इस्लामाबाद में सबसे मेजर रोड है जो गुलबर्ग ग्रीन्स में है, और बी सेवनटीन में भी 180 फुट के रोड हैं, और कुछ जगह पे 220 फुट का रोड भी है वहाँ पे। तो एवरेज जो है ना सबसे ज़्यादा बड़ा रोड जो रावलपिंडी इस्लामाबाद के डोमेन में किसी भी हाउसिंग सोसाइटी में मिलता है, D H A, Bahria, Gulberg, C D A sectors, B seventeen, कोई भी सोसाइटी का नाम ले लें, वो मिलता है 180 फीट से 220 फुट का रोड। 400 फुट का रोड आपको किसी भी जगह लिविंग वाले पॉइंट से आपको बिल्कुल कनेक्टिविटी नहीं मिलती। और हाँ, एक दूसरी नेगेटिविटी आती है कि चार सौ फुट रोड पे जो बड़े कमर्शियल आएंगे तो घर की प्राइवेसी डिस्टर्ब होगी, तो वो चांस भी यहाँ ज़ीरो हो जाते हैं। उसकी वजह ये है कि इसके साथ जो मेजर कमर्शियल्स हैं वो यहाँ से डिस्टेंस पे हैं, यानी ये जो ब्लू बॉक्सेस आपको बड़े वाले नज़र आ रहे हैं ये वाले मेजर कमर्शियल्स हैं, या फिर ये वाले कमर्शियल्स हैं, या फिर ये वाले कमर्शियल्स बनते हैं। तो इन एनी केस वो आपके प्लॉट्स जो हैं रेजिडेंशियल प्लॉट्स उनसे डिस्टेंस पे हैं। मेरे ख्याल में जो डॉक्टर एनक्लेव है उस पर ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट आएगा हाई राइज कमर्शियल का कंपैरिजन टू सेक्टर एफ, उसमें नेगेटिव इंपैक्ट के चांसेस ही नहीं है, क्योंकि आपके साथ जो कमर्शियल प्लॉट हैं आठ मरला और चार मरला, आठ मरला मैक्सिमम हाइट अलाउड है फिफ्टी फीट ग्राउंड प्लस फोर, और इस पर जो हाइट अलाउड है ग्राउंड प्लस थ्री, तो ग्राउंड प्लस वन तो आपका घर भी है, यानी बेसमेंट ग्राउंड सिंगल आपके घर की हाइट आरडी के मुताबिक आपको थर्टी एट फीट अलाउड है, और जो चार मरला कमर्शियल है उसकी हाइट जो है थर्टी नाइन फीट है, तो ये चार मरला के तो बराबर हो गया, इसका तो टेंशन नहीं है। आठ मरला आपसे एक फ्लोर ऊंचा होगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे जो कमर्शियल प्लॉट्स होंगे उनका रेजिडेंशियल प्लॉट की एक्टिविटी पे फ़र्क ना होने के बराबर है। तो ये एक प्राइम बात है कि इसमें इतनी प्राइम लोकेशन पे आपको 400 फीट रोड के साथ आपको एक्सेस मिल रही है। अब मैं दूसरी बात करता हूँ कि 400 फीट रोड के अलावा यहाँ पे इसकी एम टू से एक्सेस कितनी डिस्टेंस पे है, कितना फासला बनता है। अब जी मैं एक साइड से 400 फीट रोड से ये पॉइंट लगाता हूँ, ये आपका मैं लाइन ड्रॉ करता हूँ यहाँ से, ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, इससे आपने मूव करना है टुवर्ड्स आउटसाइड। ये जो आपका टोटल बनता है एरिया इस पॉइंट तक, सॉरी मुझसे ये मैं क्लियर कर दूँ ज़रा, पाथ ड्रॉ करता हूँ, किलोमीटर्स में देख लेते हैं कितना एरिया बनता है। ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है सेक्टर एफ का, सॉरी मैंने यहाँ से क्लियर गलत कर दिया, ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ये आपका पहला पॉइंट बनता है, और उसके बाद ये गेट प्रिंसिंक्ट है, तो बनता है two point five zero kilometre. अगर मैं चार सौ फुट रोड से एक्सेस लेके जाता हूँ टूवर्ड्स एम टू मोटरवे, तो मैं मैप को थोड़ा लाइट भी कर देता हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो सके। टोटल मेरा डिस्टेंस बनता है वो ये वाला डिस्टेंस बनता है। इसमें इस साइड से कनेक्टिविटी अभी पॉसिबल नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे कुछ लैंड क्लियर नज़र आ रहा है, जो डॉक्टर एनक्लेव की बैक साइड वाली लैंड है वो प्रिक्योर्ड नहीं है, तो उसमें आपको 400 फुट रोड से तो कनेक्टिविटी अभी इंटरचेंज की नहीं मिल सकती। लेटर स्टेज पे जाके मिले तो और बात है, फॉर the time being ये कनेक्टिविटी अवेलेबल नहीं है। अब बात करते हैं जी एक सौ अस्सी फुट रोड वाली साइड से अगर जाते हैं तो कितना डिस्टेंस बनता है। ये आपका एक सौ अस्सी फुट रोड है, यहाँ से कनेक्टिविटी स्टार्ट होती है, ये point one, point A, point B और पॉइंट सी, तीनों पॉइंट को मिला लें तो one point six nine kilometre का डिस्टेंस बनता है, यानी कि डेढ़ किलोमीटर या पौने दो किलोमीटर का डिस्टेंस जो आप पैदल चल के भी इंटरचेंज तक जा सकते हैं। कोई बड़ी आ, कोई तोप काम नहीं है, कोई डिफिकल्ट काम नहीं है। आपके पास गाड़ी नहीं भी है तो आप पैदल जा सकते हैं इंटरचेंज तक, इतना नज़दीक इंटरचेंज है। ये है एफ ब्लॉक की लोकेशन के लिहाज से प्राइम बात कि आज की डेट में अगर आप स्मार्ट में प्लॉट प्रॉपर्टी लेते हैं तो ये आप इस रोड पे आप वैसे भी देख सकते हैं कि इस पे कोई ऐसा लैंड की लिटिगेशन नहीं है, कहीं नहीं आती सिवाय इस छोटे से घर के, और मेरे ख्याल में ये सोसाइटी की अपनी मैनेजमेंट के पास है। क्योंकि यहाँ पे एक कन्फ्यूजिंग बात जो होती है ना वो ये है कि ये जो इंटरचेंज की सराउंडिंग एरिया है ना सारा, इसमें अब मैंने उस दिन वीडियो में बात की थी कि बहुत सारे एरिया ऐसा है जिसपे आपको न्यू टेक लिखा हुआ नजर आता है और वहाँ पे साथ लोग घर भी बना रहे हैं, यानी कि लोकल जो गांव के लोग हैं वो घर भी बना रहे हैं। तो सोसाइटी ने I don't know किस लिहाज से यहाँ पे किस एंगल से लैंड की प्रोविजन यहाँ पे प्रोक्योरमेंट की है कि यहाँ पे कोई ना कोई लैंड की अजीब सी सिचुएशन है कि एक तरफ आपने लैंड प्रोक्योर कर लिया, उस पर आपने न्यू टेक यूनिवर्सिटी के बोर्ड्स भी लगा दिए, ये जो ये वाला एरिया बनता है, और उसी जगह पर साथ लोग नए घर भी बना रहे हैं। इन गाँव के अंदर जैसे नए मकान बनते हैं ना, मकान नहीं बल्कि हवेलियाँ बन रही हैं, यानी कि दस दस कनाल आठ आठ कनाल के चार दीवारी के साथ ना वहाँ पर अच्छे से एक बड़े घर बन रहे हैं। तो सोसाइटी इसको लेटेस्ट स्टेज पे कैसे डील करेगी, that's a matter of time. अभी फॉर the time being अगर मैं काउंट करूं कि ओवरसीज सेंट्रल में सबसे बेहतरीन लोकेशन किस जगह की आती है तो I would say sector F. मुझे यह प्लॉट का कब्जा मिलता है या नहीं मिलता, अगर मेरे पास यहाँ पे प्लॉट है तो मैं उस प्लॉट को रिटेन करूँगा, उस प्लॉट को मैं सेल नहीं करूँगा। सिंपल सी रीज़न है इसकी कि जितना मैं इसको वक्त दूंगा इस इन्वेस्टमेंट को, उतनी ही मेरी इन्वेस्टमेंट अप्रिशिएट करेगी। और हाँ, अगर आपके पास अभी भी ऑप्शन है बैलेटेड प्लॉट बाय करने का तो consider sector F, even though sector F की लैंड जो है वो उस तरह फुली प्रिक्योर्ड नहीं है। मैं आपको नीचे लैंड दिखा देता हूँ, यह सेक्टर एफ आता है नज़र, तकरीबन लैंड जो है वो तकरीबन फुली प्रिक्योर्ड नहीं है। ये गूगल अर्थ पे लग रहा है, लेकिन एक्चुअल अगर साइट विजिट करते हैं तो मैंने आपको बताया कि कुछ ये वाला पार्ट जो है यहाँ से लेके ये, मैं ज़रा इसको क्लियर कर दूँ यहाँ से आपको, ये जो 400 फुट रोड के साथ वाला पार्ट है, इस वाले पार्ट पे आपको ऐसा कोई सारी ब्राउनिंग हुई नज़र आती है। इस यानी कि ये रोड है, इसके साथ ये सारा एरिया आपको क्लियर नज़र आता है। और इस वाले पार्ट में भी इसकी एक्सटेंशन होकर यहाँ तक गोल होके यहाँ तक आ गया है। तो सेंटर वाले पार्ट में भी लैंड भी प्रिक्योर्ड नहीं है। इवन दो लैंड ना प्रिक्योर होने के बावजूद फिर भी सोसाइटी के मैं एक चीज़ में इंसिस्ट कर रहा हूँ कि अगर आपके पास प्लॉट है तो डेफिनेटली रिटेन करें, नहीं है प्लॉट तो बाय करें, क्योंकि फ्यूचर में जाके आप मुझे दुआएं देंगे कि किसी बंदे ने रिकमेंड किया था यहाँ पे इस जगह प्लॉट बाय करना, क्योंकि आपके पास यहाँ पे ऑप्शन बाय करने का है ही नहीं, क्योंकि सोसाइटी यहाँ पे प्लॉट पूरा ब्लॉक सोसाइटी ने रिजर्व कर दिया फॉर विलाज। आपके पास जो सेकंड बेस्टेस्ट ऑप्शन बनता है, अगर इसको बीच में इंक्लूड करें तो इंक्लूड ना करें, एक्सक्लूड कर दें, जो बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है आपके पास ओवरसीज सेंट्रल में इन्वेस्टमेंट का, वो बनता है आपके पास सेक्टर एफ। इसके अलावा कोई और आपके पास ऑप्शन इससे बेहतर ऑप्शन नहीं है। पोजेशन नहीं होगा, जो भी मामले मसले मसाइल होते हैं, लेकिन end of the day society का जब ये 400 फुट ये 400 फुट रोड की लैंड क्लियर है ना, यहाँ से ये मैं नीचे क्लियर कर देता हूँ, यहाँ सारी 400 फुट का रोड ऑलरेडी क्लियर क्या होना, यहाँ पे ऑलरेडी बन भी चुका है। ये आपको एक ये देख लें, ये 400 फुट रोड की कनेक्टिविटी मैं इसकी वीडियो आगे जाके शामिल भी कर देता हूँ। ये सारे एरिया की, ये यहाँ तक रोड जो है अच्छी खासी इसकी कॉम्पैक्शन हो गई, इस पर प्रॉपरली पत्थर डाल के इस पर एसफाल्ट का काम शुरू हो गया है। तो जब इसकी कनेक्टिविटी यहाँ मुकम्मल होगी तो आपको सबसे ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स मिलने के जो चांसेस हैं वो सेक्टर एफ से हैं। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट को मेंटेन करते हैं तो that is good for you, नहीं मेंटेन करते तो that is worse for you. Again back to real time footage, और इस वक्त अपनी स्क्रीन पे जो डॉक्टर एनक्लेव की फुटेज है वो देख सकते हैं। और डॉक्टर एनक्लेव जो है वो पार्शली डेवलप्ड है, यानी हाफ ब्लॉक जो है वो डेवलप्ड है और हाफ ब्लॉक जो है उसकी लैंड जो है मेरे ख्याल में प्रिक्योर्ड नहीं है, तो उसके वहाँ पे लिटिगेशन के इश्यूज जो हैं वो अपनी जगह स्टैंड करते हैं। लेकिन इसका आम मेंबर से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि आम मेंबर का वहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, कोई लिंक नहीं है। तो जब सोसाइटी की तरफ से ये विलास को बना के यहाँ पर सेल किया जाएगा या प्लॉट्स लेटेस्ट स्टेज पर जब भी सेल किए जाते हैं तो अनटिल और अनलेस सोसाइटी उसको मुकम्मल प्रिक्योर नहीं करती या डेवलप नहीं करती, तो मेरा नहीं ख्याल सोसाइटी उसको सेल में लेकर आएगी। तो ये ब्लॉक जो मुकम्मल क्लियर है। अभी अपनी स्क्रीन पर 400 फुट रोड का जो मेन रोड बन रहा है उसके अंदर जो बीच में एक पॉइंट है जहाँ से एक वाटर बॉडी से दूसरी वाटर बॉडी कनेक्टिविटी के लिए सोसाइटी ने प्रॉपर एक चार सौ फुट रोड के नीचे एक स्ट्रीम बिछाई है, जिससे आप इजीली कनेक्टिविटी जो है वाटर की हो सकेगी। तो ये ऑलरेडी बन चुकी है और अभी स्क्रीन पे जो फुटेज देख रही है चार सौ फुट रोड की है और बीच में आपको एक जो रोड कर्व नज़र आ रहा है ये सरकारी रोड है और ये पीछे एक मंदवाल गांव है, उससे सॉरी राजड़ राजड़ गांव से जाके मिलता है और राजड़ गांव से कनेक्टिविटी इसको मिलती है with the main M two interchange जो अभी तक करंट अभी मंदवाल ब्रिज बना हुआ है उसके साथ कनेक्टिविटी इस रोड के थ्रू पॉसिबल होती है। और इसी रोड को क्रॉस करते हुए बस अक्सर लोग सवाल करते हैं कि ये रोड अपनी जगह सस्टेन करेगा और लेटेस्ट स्टेज भी सोसाइटी को ख़त्म कर दी गई नहीं, तो ये रोड अपनी जगह पर रहेगा क्योंकि ये सरकारी रोड है और एच आर एल या कोई भी दूसरी कंपनी हो तो उसको ये रोड ख़त्म करने की परमिशन जो है वो सरकार की तरफ से नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो गांव की आबादी है आप गांव की आबादी पूरी नहीं ख़रीद सकते, आप उनकी नेबरहुड की ज़मीन ख़रीद सकते हैं लेकिन आबादी ने वहीं पर रहना है। तो लेटेस्ट स्टेज पे एक बात लोग करते हैं कि सोसाइटी के बीच में से गाँव वाले गुजरेंगे, इस तरह कुछ होगा। तो जितनी बड़ी सोसाइटीज़ हैं, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, लाहौर में आप अस्करी इलेवन देख लें, अस्करी टेन देख लें, रावलपिंडी में आप डी एच ए टू देख लें, डी एच ए फाइव देख लें, इसके अलावा जितनी बड़ी सोसाइटीज़ हैं, बहरिया टाउन देख लें, उनके दरमियान में बीच में गांव की आबादी मौजूद रहती है। वो और बात है कि आपको पता नहीं चलता, द रीज़न इज़ कि एरिया इतना ज़्यादा हो जाता है, यानी कि बहरिया टाउन का एरिया देख लें, फेज़ सेवन फेज़ एट का देख लें, इतना एरिया फैल चुका है कि बीच में एटलीस्ट को बीस पच्चीस गाँव हैं, लेकिन किसी को पता नहीं चलता वहाँ पे गाँव है, क्योंकि वो एरिया ऐसे अलाइंड है, ऐसी डेवलपमेंट हुई है वहाँ पे कि गाँव वालों को रास्ता अगर मिलता है बीच में से कहीं से तो बड़ा वो एक छोटा सा रास्ता होता है जो आम बंदे की विजिबिलिटी में भी नहीं आता। तो अगर मैं इस 400 फुट रोड के साथ बात करूं तो ये सेक्टर बी के साथ साथ इसकी सेक्टर बी तक इसकी लैंड प्रोक्योर्ड है और सेक्टर बी के यानी ए और बी के सामने जो लैंड आती है वो 400 फुट रोड के साथ लैंड प्रोक्योर्ड नहीं है, वहाँ पे आपको प्रॉपरली काश्तकारी हुई नज़र आ रही है। ये ये मई के फर्स्ट वीक की फुटेज है, आप इसको ऑन ग्राउंड जाकर इटसेल्फ भी टैली कर सकते हैं। ईद के फोर्थ डे की मैंने रिकॉर्डिंग की हुई है, आगे जाके जब इसमें मजीद चेंजेस आएंगी तो इंशाल्लाह मैं उसके हवाले से भी अपडेट कर दूँगा। एफ ब्लॉक के हवाले से एक और सवाल जो मेम्बरान की तरफ से मुझे कॉमनली सुनने को मिलता है कि एफ ब्लॉक का पोजीशन क्या बाकी जिस तरह एल ब्लॉक का एल ब्लॉक के कुछ मेंबर्स हैं जिनको एफ ब्लॉक में शिफ्ट किया गया है। शो में ही किस्मत कि वहाँ पे एल ब्लॉक में जब आपका प्लॉट थे वो सबसे प्राइम लोकेशन थी, वो अगर आपको शिफ्टिंग करवाई गई एफ ब्लॉक में, तो जैसे एल में लिटिगेशन के इशूज़ थे, आज की डेट में सेम लिटिगेशन के इशू एफ ब्लॉक में भी हैं। लेकिन एल ब्लॉक को मैं कंपैरिजन में मुझे अगर एफ ब्लॉक और एल ब्लॉक में चूज़ करना पड़े, ओवरसीज़ ईस्ट का ब्लॉक एल और ओवरसीज़ सेंट्रल का ब्लॉक एफ, तो बल्कि ब्लॉक एफ को मैं किसी भी ब्लॉक से कंपैरिजन करूं, किसी भी सेक्टर से कंपैरिजन करूं, चाहे वो डेवलप्ड सेक्टर क्यों ना हो, तो मैं ब्लॉक एफ को ही चूज़ करूंगा। द रीज़न इज़ कि आज नहीं तो कल परसों जब भी जब सोसाइटी 400 फुट का रोड बना लेगी तो आपको लगता है सराउंडिंग की ज़मीन सोसाइटी छोड़ेगी, ऐसा नहीं होता। वो किसी भी तरीके से लैंड प्रिक्योर की जाए, मैं उन चीज़ों में नहीं जाता कैसे प्रिक्योर की जाए, बट जैसे प्रिक्योर की जाए वो लैंड प्रिक्योर होनी ही होनी है, क्योंकि चार सौ फुट रोड जो है सोसाइटी का वो इंतहाई अहमियत का हामिल है, क्योंकि इसके साथ जो चार सौ फुट रोड के साथ जो कमर्शियल प्लॉट हैं आठ आठ मरले के जो सोसाइटी ने अभी सेल नहीं किए, साढ़े चार चार पाँच पाँच करोड़ का प्लॉट वो है, तो अरबों रुपए के प्लॉट तो सिर्फ कमर्शियल प्लॉट हैं जो सोसाइटी ने भी सेल करने हैं, तो बाकी बातें तो बात की बातें हैं। तो ये तमाम डिटेल्स थी जो एफ ब्लॉक के मेंबर्स के लिए ज़रूरी थी। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या Lahore Smart City में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।